हेलो गाइज, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं जो आपको New South Wales versus Tasmania के बीच में यहां पर Australian domestic one day cup से जो आपको मैच नंबर 18 कल यहां पर जो मॉर्निंग में खेला जाता दिखने वाला है, इस मैच के बारे में गाइज हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे। एकदम अच्छे से गाइज फुल प्रीव्यू आपको इस वीडियो में मिलने वाला है इस मैच के रिलेटेड, यानी कि इस मैच की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आप गाइज वीडियो में बने रहें और वीडियो को पूरा देखते रहें। और गाइज आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाकी गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आप सभी को बता दूं गाइस, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर ऑलरेडी इकतालीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुके हैं। ठीक है, तो आप ज्वाइन जरूर से ज़रूर कर लीजिएगा। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले न्यू साउथ वेल्स टीम के बारे में बात करते हैं। तो इनका गाइज मुझे ये प्लेइंग 11 खेलता दिख रहा है, ठीक है, और बेंच पर मुझे लियम हैचर दिख रहे हैं। ठीक है, बाकी इनकी टीम अभी तक स्ट्रगल की है टूर्नामेंट में, पाँच में से मात्र एक मैच जीती है और चार हारी है। ठीक है, मेरे हिसाब से इनके लिए आपको कर्टिस पैटरसन इनके कैप्टन के साथ डैनियल ह्यूज ओपनिंग करते दिखेंगे। वन डाउन मैट गिल्स इनके विकेट कीपर, टू डाउन पर ऑन रिक्स, थ्री डाउन पर ओलिवर डेविस, फोर डाउन पर हेडन कर, फाइव डाउन पर डैनियल सैम्स। मे भी हो सकता है सीन एबट फाइव डाउन डाउन आ जाए और सिक्स डाउन डैनियल सैम्स आए। ठीक है, ये चेंजेस हो सकता है इन दोनों के बैटिंग ऑर्डर में। ठीक है, बाकी फिर क्रिस ग्रीन, बेन ड्वार्शियस और एडम जाम्पा। मुझे ये प्लेइंग इलेवन खेलता दिख रहा है। बाकी टीम चाहे तो यहाँ पर लियम हैचर को भी खिला सकती है किसी भी यहाँ पर फास्ट बॉलर की जगह, ठीक है, मे बी डोआर्सियस की जगह, ये हो सकता है गाइस। ठीक है, तो ध्यान रखिए, लेकिन मुझे लगता है ये प्लेइंग इलेवन खेलेगा। बाकी गाइस अगर आप अभी तक के स्टैट्स पर फोकस करेंगे, यानी कि पांचों मैचेस के परफॉर्मेंस पर, तो कर्टिस पैटरसन इनके लिए अच्छे रहे, थर्टी, फिफ्टी टू, नाइन्टी टू, तीन इनिंग अच्छी आई है। डैनियल ह्यूज बहुत अच्छे रहे, तीन सेंचुरी इन्होंने मारे गाइस, एक सौ सत्रह, एक सौ उनचालीस, एक सौ एक और एक यहाँ पर तैंतालीस, तो बहुत कंसिस्टेंट है। मैट गिल्स की एक फोर्टी की अच्छी इनिंग आई है, ऑनडिक्स थर्टी फाइव, थर्टी फोर, ट्वेंटी एट, कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाए हैं। ओलिवर डेविस एक मैच के लिए जिसमें छः रन और दो ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं। हेडन कर बैटिंग से कुछ खास नहीं, बाईस ओवर की बॉलिंग में चार विकेट। डैनियल सैम्स बैटिंग से कुछ खास नहीं, उन्नीस ओवर की बॉलिंग में दो विकेट। सीन एबट की ज़्यादा नहीं बैटिंग आई है और बॉलिंग में उनके नाम पर तीन विकेट है छब्बीस ओवर की बॉलिंग में। ग्रीन के नाम पर गाइस उन्नीस ओवर की बॉलिंग में चार विकेट है दो मैचेस में। डोआर्सियस के पास दस ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं है और जाम्पा अपना पहला मैच खेलने वाले हैं। ठीक है, बाकी बेंच पर इनके पास लियम हैचर है जिनके पास छब्बीस ओवर की बॉलिंग में पांच विकेट है। ठीक है, तो अगर मैं रीसेंट फॉर्म की गाइस बात करूं बिग बैश लीग की, तो वहां पर गाइस जो प्लेयर अच्छे फॉर्म में थे बिग बैश लीग में अभी, उनमें नाम आता है गाइस ओलिवर डेविस का, मॉजेस ऑनडिक्स का, हेडन कर का, उसके अलावा डैनियल सैम्स का, सीन एबट का। ठीक है, उसके अलावा एडम जाम्पा भी। तो गाइस ये सब कुछ प्लेयर हैं जो कि रिसेंट में बिग बैश लीग में काफ़ी अच्छा खेल के आ रहे हैं, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। अब चलिए गाइस हम दूसरी टीम तस्मेनिया पर आते हैं, इनके बारे में बात करते हैं। तो इनका मुझे ये प्लेइंग इलेवन खेलता दिख रहा है, ठीक है। एक चेंज इनके प्लेइंग इलेवन में भी हो सकता है, मे बी जैक्सन बर्ड खेल जाए किसी फास्ट बॉलर की जगह, जैसे कि पीटर सिडल, ठीक है, ये हो सकता है। बाकी और मुझे मिच ओवन का तो खेलने का कम ही चांस लग रहा है, ठीक है। बाकी गाइस यहाँ पर तस्मेनिया की टीम ठीक ठाक खेली है, पाँच में से अभी तक दो मैचेस जीती है और तीन मैचेस हारी है, ठीक है। इनके लिए आपको बेन मैकडॉर्मेट के साथ सेलेब कैलेब जुअल ओपनिंग करते दिखेंगे, वन डाउन जैक डूरन इनके wicket keeper, two down Jordan Silk इनके कैप्टन, थ्री डाउन पर वेबस्टर, फोर डाउन पर मैनचेस्टर राइट, फाइव डाउन पर टॉम एंड्रूज, सिक्स डाउन पर यहाँ पर टॉम रॉजर्स, फिर इनके तीन bowler Nathan Ellis, Peter Siddle और राइली मेरिडिथ, ठीक है। यहाँ पर गाइस अगर आप अभी तक के स्टैट्स पर फोकस करेंगे, यानी कि पांच मैचेस के परफॉर्मेंस पर, तो मैकडॉर्मेट ने स्टार्ट अच्छा किया था 71 एंड 70, लेकिन उसके बाद सिंगल डिजिट में तीन मैचेस में स्कोर आया है, ठीक है। बाकी सेलेब जुअल का भी सेम स्टोरी है, फर्स्ट के दो मैचेस में अच्छा रहे, अच्छे रहे थे 126 और 43, उसके बाद फॉर्म गिरा है, ठीक है। बाकी जैक डूरन बहुत अच्छे रहे, thirty six not out, hundred and five not out, hundred and four and twenty three, ठीक है, काफ़ी कंसिस्टेंट है। बाकी जॉर्डन सिल्क की एक चौवालीस रन की अच्छी पारी आई है, वेबस्टर एक सिक्सटी फाइव की अच्छी इनिंग खेली है और अट्ठारह ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर दो विकेट है। राइट एक मैच खेली जिसमें जीरो, एंड्रूज के पास पैंतालीस ओवर की बॉलिंग में छः विकेट है। टॉम रॉजर्स बहुत कमाल की उन्होंने बॉलिंग की है, सैंतालीस ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर पंद्रह विकेट है और साथ में गाइस अट्ठाईस और तेईस नॉट आउट की इन्होंने अच्छी पारियां भी खेली है, ठीक है। बाकी नेथन एलिस के पास तीस ओवर की बॉलिंग में पांच विकेट है तीन मैचेस में। पीटर सिडल उतने अच्छे नहीं रहे, उनतीस ओवर की बॉलिंग में एक विकेट है। मैरीडिथ के पास सैंतालीस ओवर की बॉलिंग में नौ विकेट है, ठीक है। बाकी जैक्सन बर्ड के पास अट्ठारह ओवर की बॉलिंग में दो विकेट है। तो गाइस पीटर सिडल का recent form Big Bash League में भी अच्छा नहीं रहा है, यहाँ पर भी नहीं रहा है, तो मे भी हो सकता है वो बाहर जाएंगे और जैक्सन बर्ड खेल सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिए ये चेंज पॉसिबल है। बाकी guys recent form Big Bash League में यहाँ पर जिन प्लेयर का अच्छा था उनमें गाइस आते हैं सैलेब जुअल, ठीक है, उसके अलावा जॉर्डन सिल्क, वेबस्टर और यहाँ से टॉम रॉजर्स, नेथन एलिस और मैरिडिथ, ठीक है। इन सब प्लेयर का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा था, तो आप इनका ध्यान रखें। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा स्टैट्स आपको जानना था सब कुछ मैंने शॉर्ट में आपको बहुत कम टाइम में एकदम अच्छे से डिटेल में बता दिया है। तो अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। साथ में आप वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाकी चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं। उससे पहले गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आप सभी को बतानी है। आप में से काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होती है हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करने में, क्योंकि डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम नहीं करता है। तो गाइस आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाकर simply at the rate S K eleven expert capital letter में सर्च करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, जिसमें ऑलरेडी इकतालीस सौ से लगभग लोग ज्वाइन हो चुके हैं, चार हज़ार से ऊपर है। तो आपको इसी चैनल में ज्वाइन करना है। ये दोनों चैनल फेक है, इनमें ज्वाइन ना करे गाइस। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये गाइस हमारा टेलीग्राम का ओरिजिनल चैनल है, जहाँ पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिलती है फैंटेसी की, साथ में Betting Prediction प्रोवाइड की जाती है, तो आप यहीं पर ज्वाइन करें गाइस, ठीक है। बाकी गाइस बहुत कमाल का आपके लिए मूवी टिकट का फ्री गिव अवे भी चालू है। अगर आपको इसमें पार्टिसिपेट करना और फ्री में मूवी टिकट जीतना होगा गाइस तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मैं ट्वेंटी थर्ड फैब को यहाँ पर टेन विनर्स निकालने वाला हूँ जिनको सेल्फी मूवी का फ्री टिकट मिलेगा, ठीक है। तो गाइस अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए तो फटाफट से टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करें, मुझे मैसेज करें, गिव अवे के लिए एलिजिबल हो जाए। और गाइस अगर आप अच्छे से यहाँ पर सारे रूल्स को फॉलो करेंगे, जो कि बहुत सिंपल है, तो आप फ्री में मूवी टिकट जीत सकते हैं, ठीक है। बाकी ट्वेंटी फोर्थ फैब से एक बहुत कमाल की मूवी आ रही है गाइस सेल्फी। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, इसमें एक बहुत कमाल की स्टोरी रहने वाली है, एक यहाँ पर सुपर स्टार और एक सुपर फैन के बीच में, जिसका आज ट्रेलर टू भी आया है, आप चाहे तो यूट्यूब पर से देख सकते हैं। इस मूवी के गाइस ऑलरेडी ऑलरेडी ट्रेलर वन यहाँ पर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था ऑडियंस से। फिर दो सॉन्ग आए, मैं खिलाड़ी और यहाँ पर कुड़िए नी तेरी, दोनों चार्ट बस्टर हुए हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा बज है गाइस मूवी का और बहुत कमाल की मूवी रहने वाली है, फुल और इंटरटेन आपको करेगी, एक कंप्लीट पैकेज रहेगी इंटरटेनमेंट की। तो आप सभी लोग अपने फैमिली के साथ जाए, फ्रेंड्स के साथ जाएं और सेल्फी मूवी जरूर देख कर आएँ, ठीक है। डेट का ध्यान रखिएगा, अभी से मार्क कर लीजिए डेट को, नौ डे यहाँ पर नाइन डेज बचे हुए हैं, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ फैब को सेल्फी मूवी आपके नज़दीकी सिनेमा घरों में आ जाएगी, ठीक है। तो आप ये बात का ध्यान रखें। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस मूवी को देखने के लिए, इसलिए मैं आप सभी को रिकमेंड कर रहा हूँ, आप सभी लोग जरूर देखें और मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये मूवी कैसी लगी, ठीक है। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस करते हैं। गाइज टीम डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी को बोलूँगा प्लीज़ आप मेरी टीम कॉपी पेस्ट मत कर किया कीजिए गाइज, हर मैच में मेरे ऊपर बहुत प्रेशर रहता है और मैं कभी भी टीम कॉपी पेस्ट करना रिकमेंड नहीं करता हूँ, ठीक है। तो आप analysis पर फोकस करिए, इन्फॉर्मेशन पर फोकस करिए और खुद से टीम बनाने की ट्राई करिए, ठीक है। अब सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, जहां पर आपको बेन मैकडॉर्मेंट मिलेगी ओपनिंग पर, जैक डूरन वन डाउन पर, मैट किल्स वन डाउन पर, मैथ्यू वेड अवेलेबल नहीं है और बैक्स्टर होल्ड भी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ पर तीन ऑप्शन है गाइस हमारे पास, जिनमें से नंबर वन चॉइस जो मैं रिकमेंड करूंगा आपको वो बेन मैकडॉर्मेंट है, जिनके पास इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी है और डिफरेंट टी ट्वेंटी लीग्स में भी खेलने का एक्सपीरियंस है, तो आप इनको तो टीम में गाइस जरूर ले। बाकी मैं जैक डूरन को भी टीम में ले रहा हूँ, जो कि काफ़ी कंसिस्टेंट रहे इस टूर्नामेंट में, साथ में विकेट कीपिंग भी करें, तो मैं इनके साथ भी जा रहा हूँ। मैट गिल्स भी खराब प्लेयर नहीं है, थोड़े से इनकंसिस्टेंट है इसलिए मैं नहीं ले रहा हूँ, लेकिन आप चाहें तो एज ए डिफरेंशियल प्लेयर ले सकते हैं इनको, क्योंकि ये टॉप ऑर्डर में ही आएंगे, साथ में विकेट कीपिंग भी करेंगे तो अच्छे डिफरेंशियल बन सकते हैं। ग्रैंड लीग टीम में मस्ट ट्राई रहेंगे, ध्यान रखें। आते हैं गाइस बैटर सेक्शन पर, जहां पर डैनियल ह्यूज आपके लिए नंबर वन चॉइस रहेंगे। चार इनिंग इन्होंने अभी तक बहुत कमाल की खेली है और बहुत तगड़े फॉर्म में है, और वैसे भी गाइस लिस्टे करियर में इनका एवरेज बहुत तगड़ा है, ठीक है, तो आप इनको जरूर लीजिए। बाकी जॉर्डन सिल्क है यहाँ पर, जिनका गाइस यहाँ पर recent form Big Bash League में काफी अच्छा रहा है, तो आपके लिए अच्छे डिफरेंशियल बन सकते हैं। सैलब जुअल ओपनिंग पर है, ये भी अच्छे प्लेयर हैं, उनको भी ले सकते हैं। कर्टिस पैटरसन अच्छे प्लेयर हैं ओपनिंग पर, आप इनको भी ले सकते हैं, ठीक है। नीचे से Oliver Davies grand league pick में आएंगे, ठीक है, थोड़े नीचे आ रहे इसलिए मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा और ज़्यादा प्लेयर पर आपको ध्यान नहीं देना है।
इन तीन में से आप या तो दो बैटर ले सकते हैं या फिर एक को भी ले सकते हैं, ठीक है। मैं अभी के लिए गाइस ऑलराउंडर सेक्शन पर आता हूं, जहां पर आपको ऑनिक्स मिलेंगे जो कि बैटिंग से ज़्यादा रोल रहेगा। फॉर्म उतना अच्छा नहीं है लेकिन प्लेयर ठीक है गाइस, बहुत एक्सपीरियंस रखते हैं, तो आप इनको टीम में डेफिनेटली ले सकते हैं। बाकी वेबस्टर, सीन एबर्ट, ये दोनों आपके लिए मस्ट पिक है, दोनों काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, दोनों का recent form Big Bash League में बहुत अच्छा रहा है, ठीक है, और दोनों आपको बैटिंग बॉलिंग से पॉइंट्स दे सकते हैं। बाकी इनके अलावा डैनियल सैम्स एक और काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर रहेंगे, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स देंगे गाइस, तो इनको भी मैं ले रहा हूँ। हेडन कर एक और काफ़ी टैलेंटेड ऑलराउंडर, ये भी आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे, तो मैं इनको भी रिकमेंड करूंगा कि आप टीम में लेकर ही जाइए, ठीक है। बाकी और ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, एक ऑनडिक्स को आपको लेना हो तो आप ले सकते हैं, ठीक है। बाकी बॉलिंग सेक्शन पर आ, जा, आ जाते हैं गाइस, जहाँ पर टॉम एंड्रूस हैं जो कि फाइव डाउन पर कुछ रन्स भी कर सकते हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे, हर मैच में एक एक विकेट ले ही जाते हैं गाइस, तो ये काफ़ी अच्छे डिफरेंशियल है, आप इनका ध्यान रखें। बाकी टॉम रॉजर्स मस्ट पिक है, टीम के टॉप विकेट टेकर है, सिक्स डाउन पर रन्स भी कर सकते हैं, ठीक है, तो इनको मैं बिल्कुल आपको रिकमेंड करूंगा, आप लेकर जाइए। नेक्स्ट मैं नेथन एलिस को भी लूंगा, ये भी काफ़ी कमाल के फास्ट बॉलर हैं, कुछ रन्स ये भी कर सकते हैं, लेकिन मेन रोल इनका बॉलिंग से रहेगा और इन्होंने बॉलिंग गाइस पिछले एक सालों में बहुत इंप्रूव की है, ठीक है। आपको आईपीएल में भी खेलते दिखेंगे, तो मैं इनको जरूर लूंगा टीम में। बाकी मैरिडिथ भी काफ़ी अच्छी फास्ट बॉलर है, आपको विकेट ले, लेते दिखेंगे गाइस, तो मैं इनको भी टीम में ले रहा हूँ, विकेट टेकर हैं, इनको भी मैं बैक कर रहा हूँ। बाकी हैचर खेलते तो खराब पिक नहीं रहेंगे, ग्रैंड लीग में ले सकते हैं। क्रिस ग्रीन अच्छे ऑफ स्पिनर है, कुछ रन्स भी कर सकते हैं, कमाल के डिफरेंशियल बन सकते हैं ये भी, आप इनको भी टीम में ले सकते हैं। ट्रीमन है नहीं स्क्वाड में और ज़्यादा प्लेयर पर आपको ध्यान नहीं देना। एक डुआर्सियस है, ये भी ठीक फास्ट बॉलर है, आप इनको भी चाहे तो ले सकते हैं। बाकी सीडल का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है इसलिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन एक्सपीरियंस की कोई कमी नहीं है, कुछ ग्रैंड लीग टीम में आप ले सकते हैं अगर खेलते हैं तो, ठीक है। बाकी एक और प्लेयर है एडम जाम्पा, जिनको मैं अपनी टीम में जगह दे रहा हूँ, बहुत अच्छे लेग स्पिनर है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, जेन्युइन विकेट टेकर है, तो मैं इनको टीम में जरूर लूंगा गाइस, ठीक है। यहाँ पर अगेन मैं बता रहा हूँ, बैटर बैटर सेक्शन में आपके पास तीन अच्छे ऑप्शन हैं, इन तीन में से आपको जिसे लेना हो आप ले सकते हैं गाइस, ठीक है। उसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन से भी ऑनडिक्स अच्छे हैं, आप उनको ले सकते हैं। विकेट कीपर सेक्शन से गिल्क्स ऑप्शन है, ठीक है, तो इन सब का आप ध्यान रखिएगा। बाकी ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ ना गाइस, तो सीवीसी के लिए आपके पास वेबस्टर, सीन एबर्ट, हैडन कर, ठीक है, ये तीन प्लेयर मुझे बेस्ट दिख रहे हैं। इन तीनों के अलावा आप चाहें तो यहाँ पर गाइस एक टॉम रॉजर्स को भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि वो भी काफ़ी कमाल के फॉर्म में है, ठीक है। बाकी मुझसे गाइस अगर आप पूछेंगे तो यहाँ पर जो मेरे कैप्टन बनते हैं वो यहाँ पर गाइस हैं, यहाँ पर वेबस्टर मेरे कैप्टन है और वाइस कैप्टन रॉजर्स हैं। सीन एबर्ट काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, बिग बैश लीग में टॉप विकेट टेकर थे, तो आप इनको डेफिनेटली सीवीसी कर सकते हैं। और हेडन कर भी गाइस खराब ऑप्शन नहीं रहेंगे, ठीक है। तो ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है, फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो एक बार फिर से मैं आप सभी को रिमाइंड करा रहा हूँ, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर से जरूर ज्वाइन कर लें, फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी।
बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करेगा तो आप अपने टेलीग्राम में जाए, सर्च करें at the rate S K eleven expert capital letter में, उसके बाद आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, ठीक है, आप उसमें ज्वाइन कर लें, ठीक है। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही गाइस, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें और ट्वेंटी फोर्थ फेब से अपने नज़दीकी सिनेमाघरों में सेल्फी मूवी देखना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।